ये सामंती व्यवस्था का ही परिणाम था कि शासक जो थे वो पूर्ण स्वेच्छाचारी, पूर्ण रूप से निरंकुश नहीं हो सके और न हो सकते थे, क्योंकि सामंती व्यवस्था में बहुत सारे लोग ऐसे थे जो उनके लगभग बराबर थे क्षमता में, शक्ति में, यदि ज़्यादा नहीं थे तो। कुछ लोग तो संभवतः शासक से भी ज़्यादा बलशाली थे, लेकिन सामंत थे। तो इसलिए निरंकुशता का सवाल ही नहीं उठता था और इसीलिए केंद्र, केंद्रीय सत्ता, राजा अपेक्षाकृत कमज़ोर था। राजा की जो शक्ति थी वो सामंतों के सहयोग पर आधारित थी। राजाओं की स्वयं की सेना इतनी बड़ी नहीं हो पाती थी, इतनी मजबूत, शक्तिशाली, कौशलयुक्त नहीं हो पाती थी कि वह अपने बल पर स्वयं अपने उन सभी क्षेत्रों पर और सामंतों पर नका आ, लगाम रख सके। उसे सहयोग की आवश्यकता पड़ती थी और ये सहयोग भी उसको एक तरीके से निर्भर बना देता था सामंतों पर। कई तो सामंत तो इतने शक्तिशाली थे कि राजा के आज्ञाओं का उल्लंघन करने के भी ऐसे बहुत से उदाहरण हैं। उनकी स्थिति जो थी वो थी एक तरीके से स्वतंत्र शासक की, उसके समानार्थ। यूरोप के अनेक राजा रोमन सम्राट को अपना अधिपति मानते थे। राजाओं की शक्ति व महत्व पवित्र रोमन सम्राट की कृपा पर निर्भर करता था। तो इस प्रकार सामंती व्यवस्था कितनी मजबूत थी, कितनी ताकतवर थी, ये अब हम समझ गए हैं। जब पंद्रहवीं सदी आती है, हम नौवीं सदी से अध्ययन कर रहे हैं और पंद्रहवीं सदी आते आते यूरोप के जो शासक थे उन्होंने वित्तीय शक्तियों को और सैनिक शक्तियों को थोड़ा बढ़ाया। अपनी शक्तियों को बढ़ाने के लिए उन्होंने कुछ अन्य उपाय निकाले और इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि नए राज्यों का निर्माण, ऐसे राज्यों का जो ज़्यादा शक्तिशाली निकले। लेकिन ये स्थिति होती है पंद्रहवीं शताब्दी आते आते। और जब राजा लोग शक्तिशाली होने लगते हैं तो सामंतवाद में कमी आने लगती है और उस कमी के कारणों का जिक्र हमने पूर्व में कर लिया है कि आखिर ये बदलाव जो हो रहे थे उस सब का असर सामंतवाद की प्रथा पर बहुत पड़ा, सामंतों की ताकत पे पड़ा, उनमें गिरती हुई शक्ति का फायदा राजाओं के की बढ़ती हुई शक्ति के रूप में हुआ।
पंद्रहवीं शताब्दी में एक और घटना होती है। घटना से मायने एक और ऐसा दौर होता है जिसमें कुछ बदलाव दिखते हैं। उसे कहते हैं पुनर्जागरण। पर उसे कहते हैं पुनर्जागरण। पुनर्जागरण के आते ही यूरोप के जो राजनीतिक स्वरूप में भी परिवर्तन होता है। पुनर्जागरण सोलहवीं सदी में सामंती शाही पद्धति की समाप्ति के रूप में दिखाई देता। एक और जो मध्यकाल की जो राजनीतिक व्यवस्था थी, सामंतवाद की, वो समाप्त होती है। दूसरी ओर उसके बदले पुनर्जागरण होता है। और पुनर्जागरण जैसा शब्द से स्पष्ट हो रहा है, अर्थात कुछ मुद्दों पर सजगता, आधुनिकता, नवीनी नवीनीकरण, नयापन आता है। और विशेषकर पुनर्जागरण का संबंध मूलतः साहित्य से है, कलाओं से है, भवन निर्माण आदि से है और उसके परिणाम स्वरूप होने वाले उन परिवर्तनों से है जिसने यूरोप को आधुनिक युग की ओर ले जाने का मार्ग प्रशस्त किया। स्पेन, फ्रांस, इंग्लैंड, रूस, ये वही देश हैं जिनका पूर्व में ज़िक्र होता है सामंतवादी प्रथा के गढ़ के रूप में। अब यहाँ पर केंद्रीय शासन, केंद्रीय शासकों का आना हुआ। सामंतों के बीच में जो लगातार लड़ाइयाँ हो रही थीं, उसने अशांति जो फैलाई थी, उस अशांति के परिणाम स्वरूप और कुछ अन्य बदलावों के परिणाम स्वरूप राजाओं की शक्ति में जो वृद्धि हुई, उससे जो छोटे छोटे स्तर पर जो मारकाट और हिंसा होती थी, वो समाप्त हुई। सामंतों के बीच के पारस्परिक युद्ध अब समाप्त प्राय हो गए और परिणाम क्या होता है कि अंत में सभी राज्यों में एक तरीके से सुख आता है, शांति आती है। ये सुख शांति के परिणाम स्वरूप कलाओं का विकास होता है। सुख शांति के परिणाम स्वरूप ऐसी राजनीतिक व्यवस्था का विकास होता है जिसमें राजा केंद्र में और मज़बूत हो। इस काल के जो नए शासक आए, इनके द्वारा उस समय बनाए गए राज्यों में आर्थिक बदलावों के समान ही परिवर्तन हुए। इसी कारण इतिहासकारों ने इस राज्य को या इन राजाओं को नए शासक का नाम दिया। इन राजाओं को संगठित स्थायी सैन्य व्यवस्था, कर प्रणाली, राष्ट्रीय नौकरशाही, इस सब का अच्छा ज्ञान था और उन्होंने इस तरीके की नई व्यवस्था शुरू की, नई कर प्रणाली।
एक नौकरशाही, एक स्थायी सैन्य व्यवस्था जिसमें सामंतों पर निर्भरता समाप्त हो, आदि आदि। स्पेन में फर्डिनांड और उसके बाद इजाबेला, इंग्लैंड में हेनरी द सेवेंथ, हेनरी सप्तम, फ्रांस में लुई इलेवन, लुई ग्यारह, रूस में पीटर पीटर द ग्रेट, ये सब नए शासक के रूप में उभरे। और समय के साथ साथ हम देखते हैं कि इनका काल लंबा भी था। इन सभी लोगों का काल लंबा था। लंबे काल के अपने फायदे हैं, स्थायित्व मिलता है। और परिणाम स्वरूप क्या होता है कि स्थायित्व मिलने के फलस्वरूप एक समय के बाद इन राजाओं में निरंकुशता आने लगती है। ये एक छत्र साम्राज्य, अनचैलेंज्ड किंग बन जाते हैं अपने अपने क्षेत्र में। एक रोचक तथ्य देखिए, ये काल है पंद्रहवीं सोलहवीं सदी का। उस समय नए राजाओं का उदय होता है, उसके साथ नए राज्यों का, मजबूत राज्यों का, ऐसे राजाओं का जिनका शासन काल भी लंबा रहा। लगभग यही काल भारत में, लगभग यही काल भारत में पुनर्जागरण का है। लगभग यही काल भारत में ऐसे राजाओं का है जो लंबे काल तक राज किए, विशेषकर अकबर। 1556 में अकबर गद्दी पर बैठता है, 1605-6 तक उसका शासन रहता है, लगभग 50 वर्ष। तो एक तरीके से हम देख सकते हैं इस काल में विश्व के मुख्य देशों में नई सत्ता, नए राजा सामने आते हैं। भारत भी अछूता नहीं था। यद्यपि भारत का पुनर्जागरण और यूरोप का पुनर्जागरण दोनों अलग बातें हैं, लेकिन कुछ कॉमन चीज़ें भी हैं जिसको हम इतिहास के अन्य अध्याय में पढ़ेंगे। फिलहाल इतना काफ़ी है समझने के लिए कि अब राजा बड़े शक्तिशाली हो चले, यहाँ तक कि वे निरंकुश भी होने लगे। यदि हम राज्यों की बात करें अलग-अलग, तो इन एक नज़र स्पेन पर डालें। स्पेन में शुरू में किसी तरह की राजनीतिक एकता नहीं थी, छोटे-छोटे टुकड़ों में था। आक्रमण किया और वहाँ के जो मूल निवासी थे, जो ईसाई थे, उन्हें पहाड़ों की ओर धकेल दिया, उन्हें विस्थापित करने होने पर विवश किया। ग्रेनाडा को छोड़कर स्पेन दो राज्यों में बटा हुआ था, अरागान और कैस्टाइल। ये दो राज्य थे और एक ग्रेनाडा था। अरागान और कैस्टाइल में अरागान का राजकुमार फर्डिनांड, उसका विवाह कैस्टाइल की राजकुमारी इसाबेला से होता है। तो इस प्रकार फर्डिनांड और इसाबेला के विवाह के बाद एक तरीके से दोनों राज्य मिल जाते हैं, एक हो जाते हैं और यहाँ से शुरुआत होती है स्पेन की सत्ता, एकीकरण और सत्ता की। इसके बाद ये दोनों ग्रेनाडा पर आक्रमण करते हैं, उसे स्वतंत्र कर लेते हैं और स्पेन का एकीकरण होता है 1512 में। इस तरह स्पेन का निर्माण होता है और वो 1512 में एकीकरण के लिए जो तत्कालिक घटना थी वह था फ्रांस ने जिसने नवारे पर अधिकार कर कर लिया था, उससे वह हिस्सा लिया जाता है। उस पर स्पेन अपना आधिपत्य जमाता है, उसे स्पेन अपने अधिकार में लेता है और इस प्रकार ग्रेनाडा, अरागान, कैस्टाइल और दूसरा जो क्षेत्र था नवारा, इस सबको मिलाकर स्पेन के एकीकरण का एक घटनाक्रम होता है। फ्रांस उस जगह से हट जाता है। अपनी कुशल गृह नीति और विदेश नीति से स्पेनी साम्राज्य को अंतर्राष्ट्रीय महत्ता मिलती है। यहाँ गृह नीति इसलिए महत्वपूर्ण है कि ये जो पहले बटे हुए थे चारों क्षेत्र अलग अलग एक फ्रेंच ऑक्यूपेशन के तहत था, ग्रेनाडा थोड़ा अलग था और दो राज्यों के बीच में पहले से झगड़ा था जो वैवाहिक संबंधों के बाद एक हुआ। इसके अंदर की जो जातियाँ प्रजातियाँ थीं, जो ट्राइब्स थे, उनको एकीकृत करना, उनको महसूस कराना कि एक राष्ट्र के उदय में वे सहभागी हैं, ये एक बहुत महत्वपूर्ण चीज़ थी। उनमें संगठनात्मक भावना लाना ये बहुत महत्वपूर्ण चीज़ थी जिसमें इजाबेला और फर्डिनांड सफल हुए। इसके अलावा फ्रांस को जैसे पराजित किया और नावरे उन्होंने कब्जा किया, फ्रांस निश्चित रूप से नाराज़ हुआ होगा। इसके अलावा स्पेन जैसे एक राष्ट्र के उदय को लेकर पड़ोसी राज्य भी नाराज़ थे, चिंतित थे, परेशान थे। उनको भी शांत रखना ये भी एक बहुत बड़ी ज़रूरत थी समय की, और इसमें भी ये लोग सफल हुए। इस प्रकार विदेश नीति में भी इनकी सफलता, आ, इन्हें सफलता का श्रेय जाता है। राजपद के गौरव के लिए अब बड़े बड़े सामंतों का दमन प्रारंभ होता है। पहले तो एकीकृत करते हैं और एकीकृत करने के मैंने तीन चार स्टेजेस बताए। अब उसके बाद अगला कदम आता है स्पेन के एकीकरण की प्रक्रिया में या उसको मजबूत बनाने की प्रक्रिया में राजा के पद को मजबूत बनाना। और उसके लिए ज़रूरी था कि राजा के पद को जो लोग चैलेंज करते हैं, जो लोग राजा के पद का विरोध करते हैं, उन्हें समाप्त करना। और उनमें सबसे आगे थे सामंत लोग। तो सामंतवादी प्रथा को समाप्त करने के लिए अब अगला कदम उठाते हैं। सामंतों के दुर्गों को नष्ट किया जाता है। सामंतों के साथ बड़ा कठोर, सख्त व्यवहार करते हुए एक और जहाँ सामंतवाद पर कड़ी चोट पहुंचाई जा रही है, वहीं राजसत्ता को और ऊंचाइयों पर पहचाने के लिए फर्डिनांड इसाबेला, वे अब अपने साम्राज्य या अपने राज्य के समुद्र पार विस्तार की तैयारी करते हैं। समुद्र के पार नए विस्तार की नई संभावनाओं को देखते हैं। जहाँ तक लैंड एरिया था, उसको तो उन्होंने जीत लिया, उस पर अपना कब्जा कर लिया, जो स्पेनिश एरिया था। अब वे अपने विस्तार की ओर देखते हैं और विस्तार के पीछे मकसद ये भी था कि सामंतों को कड़ी चोट पहुंचाना। आधुनिक युग के आगमन के साथ, जिसमें वैज्ञानिक सोच, तर्कसंगत सोच, रीजनिंग, how and why, ऐसी सोच जब शुरू होती है तो कुछ नई नई चीज़ों का, नई नई चीज़ें ईजाद होती हैं। कृषि के संबंध में हमने सुना कि कैसे कृषि प्रौद्योगिकी ने बहुत बड़े बदलाव लाए और कृषि प्रौद्योगिकी के अर्थ था बहुत सारे नए नए औजार, हथियार जो खेती में काम आते थे, तकनीकें। उसी परिप्रेक्ष्य में समुद्र की यात्रा को सरल बनाने के लिए कुतुब नुमा का आविष्कार हुआ। कुतुब नुमा एक ऐसा यंत्र जो दिशा देता है, जहाज़ों को दिशा बताता है, दूसरे शब्दों में दिशा सूचक यंत्र। इससे समुद्री यात्रा जो थी वो बड़ी सुगम हो गई। अब दिशाओं से भटकने की, मार्ग से भटकने की संभावनाएं कम हो गई। और कुतुब नुमा के आविष्कार के परिणाम स्वरूप अब फर्डिनांड और इसाबेला, जिन्होंने अपने स्पेन के साम्राज्य को बढ़ाने का सोचा था, अपने देश के नाविकों को समुद्री यात्रा के लिए प्रेरित करते हैं, उसके लिए फंड देते हैं, उसके लिए उचित व्यवस्था करते हैं, उन्हें प्रोत्साहित करते हैं, समुद्र पार नए क्षेत्रों की खोज के लिए उन्हें भेजते हैं। उन्हीं की प्रेरणा से कोलंबस ने चौदह में समुद्री यात्रा की थी। कोलंबस का नाम आपने सुना होगा, जिसे अमेरिका की खोज का श्रेय जाता है। वास्तव में कोलंबस तो निकला था भारत के रास्ते की खोज के लिए, जहाँ से व्यापार के उद्देश्य से स्पेन भारत से अपने संबंध प्रगाढ़ करना चाहता था, तो रास्तों की खोज के प्रयास में कोलंबस पहुँच गया एक नई जगह, एक नया क्षेत्र। उस क्षेत्र को उसने संभवतः भारत समझा, वैसे वह निकला अमेरिका, इसीलिए वो वेस्ट इंडीज और अमेरिका आदि कहलाता है। तो ये प्रेरणा जो मिली है, और इसके साथ ही कोलंबस के साथ और कई लोगों की यात्रा हुई। उस काल में बहुत लोगों ने अलग क्षेत्रों के लिए नए मार्ग खोजे, और इसका श्रेय जाता है फर्डिनांड इसाबेला का वो प्रयास जिसमें उन्होंने नाविकों को समुद्री पार जाने के लिए प्रेरित किया। इसके अलावा फर्डिनांड इसाबेला का एक और योगदान है, धार्मिक एकता को बनाए रखने के लिए कैथोलिक चर्च के प्रति निष्ठा जाहिर की, और ऐसा करते हुए पोप को उसने अपना सर्वोच्च धर्मगुरु माना। तो इस प्रकार पूरे स्पेनिश क्षेत्र जो है वो ईसाई धर्म में परिवर्तित होता है। पोप अलेक्जेंडर षष्ठम जो रोम में था, ईसाई धर्मों का, ईसाई धर्म का मुखिया, वो इसकी एवज में फर्डिनांड को कैथोलिक सम्राट की उपाधि देता है, कैथोलिक सम्राट। और ये सब के पीछे मकसद क्या था? एकता। भौगोलिक एकता तो हो गई, विस्तार का भी प्रयास हो रहा है नए नए क्षेत्रों की खोज के साथ, राजनीतिक एकता की ओर भी बढ़ रहे हैं सामंतवाद को कुचलने के साथ साथ। अब धार्मिक एकता, भावनात्मक एकता के लिए जरूरी था कि सभी को एक धर्म में पिरोया जाए, और इसीलिए ये वाला प्रयास किया गया। 1480 में धार्मिक न्यायालयों की स्थापना होती है, और इसमें एक जो नया शब्द आता है वह था इनक्विजिशन। इनक्विजिशन ऐसे धार्मिक न्यायालय जो स्पेन में इसाबेला फर्नांडिस स्थापित किया। 1504 में इसाबेला की मृत्यु होती है और फर्डिनांड अकेले शासन जारी रखता है। पहले इसाबेला की मृत्यु होती है। वार्नर मार्टिन एक प्रसिद्ध इतिहासकार, उन्होंने कहा है कि आधुनिक युग के आने के साथ, आधुनिक युग की आहट के साथ अचानक ही स्पेन एक कमजोर और विश्व श्रृंखलित देश के स्थान पर एक शक्तिशाली देश के रूप में उभरा। स्पेन को इतना शक्तिशाली बनाने का श्रेय वहां के शासक फर्डिनांड और रानी इसाबेला को है। इस प्रकार ये दो नाम जो हैं, इनका स्पेन से बहुत गहरा संबंध है। स्पेन के आधुनिकीकरण का प्रारंभ इन्हीं के काल में होता है।
स्पेन के द्वारा की गई मार्गों की खोज, जल मार्गों की खोज, उसने एक नए इतिहास को जन्म दिया, नए संबंधों को जन्म दिया, नए देशों की खोज आ, में ये लोग काफ़ी आगे रहे। और इसीलिए वार्नर मार्टिन का स्टेटमेंट अतिशयोक्ति नहीं है, जहाँ वो कहते हैं कि स्पेन को शक्तिशाली बनाने में इन दो का बहुत बड़ा हाथ है। स्पेन की दास्तान सुनने के बाद अब हम आते हैं इंग्लैंड की ओर। तेरह से चौदह जिसका मैंने पूर्व में ज़िक्र किया, एक बहुत लंबी लड़ाई होती है जिसे सौ वर्ष की लड़ाई कहते हैं, हंड्रेड इयर्स वॉर। शुरू में तो इंग्लैंड जीत रहा था, लेकिन बाद में इंग्लैंड की पराजय होती है, फ्रांस जीतने लगता है। फिर सप्तवर्षीय युद्ध होता है। ये जो सात साल का जो युद्ध है, सात वर्षों का युद्ध, यह इसने इंग्लैंड में एक नई ऊर्जा दी। सप्तवर्षीय युद्ध के परिणाम स्वरूप इंग्लैंड में राष्ट्रीयता की भावना आती है, एकजुटता की भावना आती है। और उसके ठीक दो वर्ष बाद वहाँ बहुत भयंकर सामंती युद्ध होता है। बदलते परिप्रेक्ष्य में हर जगह सामंत लोग अब खतरा महसूस करने लगे थे, उन्हें खतरे की घंटी सुनाई देने लगी थी। इंग्लैंड में भी सामंतवाद पर लगातार प्रहार हो रहा था और अपने अस्तित्व को बनाए रखने के लिए सामंत लोग एक दूसरे से लड़ रहे थे। सप्तवर्षीय युद्ध समाप्त होता है, उसके दो वर्ष बाद ही सामंतों के बीच में भारी युद्ध होता है, जिसे इतिहास में गुलाब के फूलों का युद्ध कहते हैं। The wars of roses, the wars of roses अर्थात गुलाब के फूलों का युद्ध। ये किस लिए नाम दिया? क्योंकि एक वंश जो था, एक राजवंश, वह यार्क राजवंश का था, उसका प्रतीक चिन्ह सफेद गुलाब था। और दूसरा राजवंश था लंकास्टर, लंकास्टर राजवंश का प्रतीक लाल गुलाब था। इस तरह ये गुलाबों के बीच की टकराहट थी, गुलाबों का टकराव था, सफेद गुलाब बनाम लाल गुलाब, और इसीलिए इसे गुलाब के फूलों का युद्ध कहा जाता है। गुलाब के फूलों का युद्ध एक तरीके से गृह युद्ध था, जो कि सामंतों के बीच में था। और जैसा मैंने बताया, इस गृह युद्ध में यॉर्क राजवंश बनाम लंकास्टर राजवंश के बीच झगड़ा था। ये युद्ध जो है सामंतों और उनके अनुयायियों के बीच काफ़ी लंबे समय तक चला। चौदह सौ पचासी में वॉसवर्थ युद्ध में रिचर्ड तृतीय के विरुद्ध हेनरी ट्यूडर की विजय होती है।
रिचर्ड तृतीय बनाम हेनरी ट्यूडर, यही वॉर्स ऑफ़ रोजेस का ही आगे क्या घटनाक्रम। और इस प्रकार हेनरी ट्यूडर विजयी होता है और हेनरी ट्यूडर अंततः चौदह में हेनरी सप्तम के नाम से इंग्लैंड की गद्दी पर बैठता है। हेनरी द सेवेंथ या हेनरी ट्यूडर के साथ इंग्लैंड के इतिहास में बहुत बदलाव आता है। हेनरी के साथ बहुत सी गाथाएँ जुड़ी हुई हैं, बहुत सी बातें जुड़ी हुई हैं। हम संक्षिप्त में उसकी थोड़ी सी वो जानकारियाँ जानेंगे जो इस अध्याय के संदर्भ में हैं। लेकिन आपको याद रखना होगा कि वॉर्स ऑफ़ रोजेस की समाप्ति के बाद हेनरी द सेवेंथ जीतता है रिचर्ड के खिलाफ, रिचर्ड तृतीय के खिलाफ, जो दो सामंती गुट थे, दो सामंती राजवंश थे, इनकी लड़ाई में अंततः वो जीतता है। हेनरी प्रथम बहुत बड़े महान सम्राटों में एक गिना जाता है, एक माना जाता है। हेनरी द सेवेंथ ने न केवल एक शक्तिशाली राजवंश की स्थापना की, बल्कि समाज से अंधविश्वास और समाज से ऐसे पुराने दकियानुसी विचारों, उनको हटाने में उसका बहुत बड़ा योगदान है। दूसरे शब्दों में, इंग्लैंड का आधुनिकीकरण का इतिहास Henry Tudor, Henry the seventh से शुरू होता है। वैसे ही जैसे स्पेन के आधुनिकीकरण का इतिहास फर्डिनांड और इसाबेला से होता है। तीसरा देश फ्रांस। यूरोप की राजनीति में फ्रांस और इंग्लैंड के बीच के सतत लड़ाइयों को हमने थोड़ा समझा। पंद्रहवीं सदी के अंत में आपको याद होगा, स्पेन ने फ्रांस से नावरे नामक एक क्षेत्र अपने कब्जे में लिया, लेकिन उसके बावजूद फ्रांस जो है वह एक शक्तिशाली राष्ट्र के रूप में उभरता है और इस पराजय से उबर कर, पराजय को स्वीकार कर वह आगे बढ़ता है। इसके अलावा फ्रांस की लड़ाई इंग्लैंड से भी लगभग 100 वर्षों तक चली, सत्रह से चौदह सौ तिरपन तक। ये 100 वर्षों की लड़ाई में प्रारंभ में फ्रांस की पराजय होती है, फ्रांस पराजित होता हुआ दिखता है। फ्रांस की जो राष्ट्रीयकरण की प्रक्रिया थी, फ्रांस के जो एकीकरण की प्रक्रिया थी, उस पर धक्का लगता है, उसकी प्रगति में बाधाएँ आती हैं। लेकिन फ्रांस की प्रजा एक शक्तिशाली राजतंत्र की आवश्यकता को समझ रही थी। वह देख रही थी बदलते हुए इंग्लैंड को, वह देख रही थी बदलते हुए स्पेन को, वह देख रही थी वहाँ की जनता रूस में होते हुए बदलाव को। सीमाओं के उस पार के बदलाव का असर निश्चित रूप से फ्रांस और फ्रांस की जनता पर भी पड़ रहा था। तो चाहे वह हंड्रेड इयर्स वॉर हो, चाहे स्पेन से वो क्षणिक पराजय हो, फ्रांस इन सबसे उबरता है। फ्रांसीसियों ने, जैसा मैंने पूर्व में बताया, हंड्रेड इयर्स वॉर में बाद में विजयी पाई। जोन ऑफ आर्क बहुत प्रसिद्ध एक कैरेक्टर है, बहुत एक प्रसिद्ध फ्रांस की महिला है, जिसके नेतृत्व में ही अंग्रेजों के विरुद्ध कठोर संघर्ष होता है। चौदह सौ उनचालीस में फ्रांस के शासक चार्ल्स प्रथम ने स्टेट जनरल से, अर्थात वहां की संसद से, भूमि एवं साधारण लोगों के घरों से टेल नामक कर वसूलने और राष्ट्रीय सेना के निर्माण की अनुमति प्राप्त करती। यहाँ से शुरू होती है फ्रांस के आधुनिकीकरण की कहानी। चार्ल्स प्रथम चौदह सौ उनचालीस, संसद। उस समय के संसद वैसा संसद नहीं था जैसा आज के परिप्रेक्ष्य में हम जानते हैं लोकतांत्रिक संसद, जहां पर चुनाव के माध्यम से सदस्य जाते हैं, प्रतिनिधि जाते हैं। तत्कालीन संसद जो होती थी वह विभिन्न वर्गों का प्रतिनिधित्व करती थी और उन संसदों में उच्च वर्ग के लगभग सभी लोग रहते थे। निम्न वर्ग के लोगों का प्रतिनिधित्व बहुत कम रहता था। लेकिन बदलते समय के साथ संसद के ऐसे सदस्य, और फ्रांस की संसद को स्टेट जनरल कहते हैं, E S T A T, state general. State general से जब राजा अनुमति मांगते हैं चार्ल्स प्रथम भूमि एवं साधारण लोगों के घरों से टेल नामक कर वसूलने के लिए, राष्ट्रीय सेना के निर्माण के लिए, तो यह संसद जिसमें अधिकतर लोग उच्च वर्ग के लोग थे, धनाढ्य वर्ग के लोग थे, पादरी आदि थे, वे लोग इसकी अनुमति दे देते हैं, क्योंकि स्थितियां बदल गई थी। सौ वर्ष पूर्व यही लोग राजाओं की बढ़ती ताकत के खिलाफ थे। आज बदलते समय के साथ ये लोग भी बदल गए। लुई इलेवन चौदह सौ इकसठ से चौदह सौ तिरासी। उसने उसके बाद चार्ल्स प्रथम के काम को आगे बढ़ाया। करीब 22 वर्ष वह शासन करता है। और फ्रांस का शासक बनने के बाद उसने सबसे पहले तो सामंतीकरण की व्यवस्था को पूरी तरह दरकिनार कर दिया। सामंतवाद को पूरी तरह खत्म किया, सामंतों को एक सामान्य वर्ग में लाया। लुई ग्यारहवां का काल फ्रांस में वैसे ही आधुनिक काल की शुरुआत के रूप में जाना जाता है, जैसे इंग्लैंड में हेनरी ट्यूडर के बाद और स्पेन में इसाबेला फ्रांस के बाद इसाबेला और फर्डिनांड के बाद। आधुनिक काल का सूचक काल इसी के साथ लुई इलेवन के साथ शुरू होता है। चार्ल्स अष्टम तो जब शासक बना तो उसने भी फ्रांस की शक्ति मज़बूत करने में काफ़ी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। उसके बाद लुई बारह आया, हेनरी फोर्थ आया, लुई तेरह और लुई चौदह। लुई जो शासक हैं L O U I S C ये नाम फ्रांस से जुड़ा हुआ ये याद रखेंगे। लुई शब्द का संबंध फ्रांस से, फ्रांस के राजा लोगों की ये टाइटल थी, लुई। तो फ्रांस के कई शासक सौभाग्यवश उस काल में और लगभग 1750 तक के काल में फ्रांस में अच्छे शासक आए, जिन्होंने फ्रांस को आधुनिकीकरण की ओर मोड़ा, सामंतवाद को समाप्त किया। लुई फोर्टीन्थ जो था, जिसका काल सोलह से सत्रह सौ पंद्रह, अर्थात 50 वर्ष से ज़्यादा। इस काल को यदि हम देखें तो ये वो काल है जब भारत में औरंगज़ेब का शासन था। मोटा मोटा ये वही काल है। भारत में जब औरंगज़ेब था तो वहाँ पे लुई फोर्टीन्थ था। भारत के में औरंगज़ेब के काल में जहाँ भारत एक तरीके से विघटित हो रहा था, प्रांतीय सत्ताएँ ताकतवर हो रही थी, केंद्रीय सत्ता कमज़ोर हो रही थी, औरंगज़ेब एक क्षेत्र से दूसरे क्षेत्र भागा भागा फिर रहा था अपना सम्राट बचाने के लिए, दूसरी ओर वहाँ लुई फोर्टीन्थ वो सत्ता को मज़बूत बना रहा था। और यहाँ तक कि उसने ये भी कहा, स्वयं कहा कि मैं ही राज्य हूँ, I am the state.
उसमें अपनी मज़बूत गृह नीति और विदेश नीति के माध्यम से फ्रांस को उन्नति की ओर ले जाने की क्षमता थी और इस क्षमता का उसने बहुत अच्छी तरह उपयोग किया। उसने राजा की निरंकुशता पर जो संस्थाएँ एक तरीके से सीमित निरंकुशता पर जो लगाम लगाने का प्रयास करती थी, उन संस्थाओं के अधिकारों को ही सीमित कर दिया, ताकि राजा जो है वह पूर्ण रूपेण सक्षम हो, स्वतंत्र हो, किसी तरह का दबाव न हो, किसी तरह की भी संस्था का दबाव न हो। वे संस्थाएँ जो पूर्व में राजा की, के अधिकारों को सीमित करती थी, उन संस्थाओं को एक तरीके से उसने शक्तिहीन बना दिया। उनके अधिकारों को, उनका, उनके अधिकारों को हटा दिया गया और ऐसा करते हुए इतना ताकतवर बन गया कि लुई फोर्टीन कहता है कि मैं ही सत्ता हूँ, मैं ही राजा हूँ।